हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब? सो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। दोस्तों आज की वीडियो के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं कि दोस्तों अगर आपके फ़ोन के ऊपर टेक्नो, इन्फिनिक्स, रियलमी या कोई भी ऐसा कंपनी का स्मार्टफोन था जिसके ऊपर दोस्तों आपको जो है वो डिस्प्ले के ऊपर या राइट पर दोस्तों आप लोगों का जो है वो Fingerprint जो है वो यहाँ पर काम नहीं कर रहा या शो नहीं हो रहा सेटिंग के ऊपर, यह प्रॉब्लम काफ़ी लोगों के पास आ रही है कि उनको सेटिंग के ऊपर जो है वो Fingerprint का ऑप्शन ही शो नहीं हो रहा, मिस हो गया है। अगर दोस्तों आप लोगों ने इस वीडियो को पूरा एंड तक नहीं देखा तो आप कोई भी और वीडियोस देख लोगे, आपकी प्रॉब्लम कभी भी सॉल्व नहीं होने वाली है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों आपने अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। अभी दोस्तों यहाँ पर आप देख पाओगे जैसे मैं यहाँ पर जो है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के ऊपर मैं आता हूँ या मैं यहाँ पर जो है स्क्रीन लॉक के ऊपर आता हूँ और यहाँ पर दोस्तों मुझे जो है यहाँ पर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के ऊपर मुझे जो वो Fingerprint का ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहा है, लेकिन यहाँ पर पहले मुझे शो नहीं हो रहा था, लेकिन अब मैंने इसको कैसे शो किया वो मैं आज की इस वीडियो के ऊपर आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों अगर आपने आपका जो वो पहले स्मार्टफोन जो है वो फ़ोन जो है वो ख़राब हो गया था, इन्फिनिक्स का, टेक्नो का, रियलमी का या ओप्पो का, वीवो का, कोई भी फ़ोन अगर आपका ख़राब हो गया था और आपने उसको दोबारा से रिपेयर करवाया है या जो आपका डिस्प्ले था उसको दोस्तों रिपेयर करने में कोई भी ऐसी प्रॉब्लम आ गई होगी जिससे दोस्तों आपका जो Fingerprint है वो मिस हो गया होगा। यानी कि बताने का मतलब मेरा ये है कि दोस्तों अगर आपने इसको रिपेयर किया है और डिस्प्ले जो था वो यहाँ पर जो है जो ठीक करने वाला था उससे कोई ऐसी मिस्टेक हो चुकी होगी कि जो Fingerprint है वो साइड पर हो गया होगा, उसके वजह से दोस्तों यहाँ पर आपको जो है वो शो नहीं किया जाता। स्क्रीन के ऊपर या आपका डिस्प्ले के ऊपर आपका Fingerprint था या साइड पर आपका Fingerprint था तो आपको ये भी प्रॉब्लम आ गई होगी। लेकिन अगर आपको इसको परमानेंटली फिक्स करना है और आप चाहते हो कि इसको जो है ये सेटिंग के ऊपर शो हो, तो फिर दोस्तों आपको जस्ट इतना करना होगा, यहाँ से बैक आना है। अगर तो आपको सर्च का ऑप्शन देखने को मिलता है तो फिर दोस्तों आपको जस्ट इतना करना है कि यहाँ पर आपको रीसेट आपको सर्च कर लेना है। अब जैसे आप लोग यहाँ पर जो है रीसेट आप सर्च करोगे, यहाँ पर आपको जो सबसे पहले आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा और इससे दोस्तों आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि आप समझ ले कि आप लोगों को यहाँ पर आपको कोई भी ऐसी प्रॉब्लम का सामना आपको कोई भी नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ से दोस्तों आपको जो यहाँ पर रिस्टोर का ऑप्शन ऊपर भी देखने को मिल सकता है और यहाँ पर दोस्तों आपको जो रिस्टोर डिफॉल्ट्स का ऑप्शन भी देखने को मिल सकता है और यहाँ पर आपको reset mobile networks and Bluetooth का ऑप्शन सेटिंग्स का देखने को मिला। लेकिन यहाँ से दोस्तों आपको जब यहाँ पर बैक आना है और यहाँ से आप लोगों को जब वो सेटिंग आपको सर्च करना है। जैसे यहाँ पर आप सेटिंग सर्च करोगे उसके बाद दोस्तों आपको रीसेट सर्च करना है। जैसे सर्च करोगे यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे आओगे यहाँ पर सेटिंग्स के ऊपर, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा और यहाँ से दोस्तों आपको जस्ट इतना करना है कि यहाँ से आपको कुछ लोगों को जो है यहाँ पर आपको जो है वो रीसेट सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आपको जो है सेटिंग्स को रीसेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी अगर आपको ऑप्शन ना मिले तो फिर दोस्तों आपको यहाँ पर जस्ट करना क्या कि रीसेट जैसे सर्च करोगे यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है सेटिंग्स हो गया या अलग अलग हो गया, तो यहाँ पर रीसेट सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है और आपको अपने स्क्रीन का लॉक यहाँ पर इंटर करना है और यहाँ से दोस्तों आपको इसको ओके कर देना है और आपके जो है यहाँ पर फ़ोन के जो है रीसेट हो जाएगा उसके बाद आपको पावर बटन प्रेस करके रखना है, ठीक है। जैसे प्रेस करके रखोगे यहाँ पर आपको रिबूट कर देना है। रिबूट करोगे उसके बाद दोस्तों देखोगे और आपका जो है वो सेटिंग्स के ऊपर जो है वो फिंगरप्रिंट अप्लाई हो जाएगा, यानी कि मिल जाएगा और आप उसको जो है वो अप्लाई कर सकते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर। सो इस तरीके से दोस्तों आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो।